नमस्कार आप सभी को Aditi ki Pathshala पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम जूनियर सेशन में जो 6 7 8 है उसमें आज Natural Vegetation और Wildlife के बारे में बात करेंगे कि Natural Vegetation और Wildlife क्या होती है। कह रहा कि जो Natural Vegetation है, प्राकृतिक जो वनस्पतियाँ हैं और जो Wildlife यानी जो जंगली जीवन है, इसके बारे में हम चर्चाएँ करेंगे। Natural Vegetation क्या है? जो वेजिटेशन है, पेड़ पौधे, झाड़ियाँ आदि। Some school children were visiting and the exhibition, ex, exhibition on the handcrafts. The article of exhibition were collected from different parts of the country. Monica picked up a bag for exclaimed, This is a beautiful ha- handbags. Yes, it is made from jute, the teacher said. Do you see those basket lamps, said and chair? Those are made cans and bamboos. The eastern and northern eastern humid region in India, bamboos grow in plenty. Jessie was excited to see the silk scrap, see the beautiful scrap. The children explain, uh, the teacher explained the silk is obtained from silkworm, what is the bread of mulberry tree. The children understood that plant provide us with many different products that we used in our day-to-day life. कह रहा है कि जो ये, अ, स्ट्रेंजा है, इसमें जो बच्चे हैं वो एक एग्जीबिशन में गए हैं। एग्जीबिशन जो हैंडीक्राफ्ट एग्जीबिशन है, उस एग्जीबिशन में भारत के अलग-अलग हिस्सों से अलग-अलग लोग आए हुए हैं और अलग-अलग पार्ट्स या अलग-अलग चीज़ों को लिए हैं। जैसे मोन-, अ, मोना ने एक ब्यूटीफुल हैंडबैग लिया जो जूट का बना था। उसके अलावा वहाँ पे बास्केट लैंप, सीट्स और चेयर्स भी हैं जो बम्बू से बनी है, जो ईस्टर्न और नॉर्दर्न ईस्टर्न पार्ट में पाया जाता है। जशी जो है स्कार्फ के लिए एक्साइटेड है, जो सिल्क का बना हुआ है। सिल्क का स्कार्फ, जो सिल्क है वो मलबेरी ट्रीज पर पाए जाते हैं या उन्हें उन मलबेरी ट्री पर पाला जाता है, उसके पत्तों को खा के वो जिंदा रहते हैं। तो जो हमारा वेजिटेशन है हमारे प्रतिदिन के लाइफ में बहुत ही महत्वपूर्ण है। Natural vegetation and wildlife exist only in the narrow zone in contact between lithosphere, hydrosphere and atmosphere. Lithosphere, hydrosphere और, आ, एटमॉस्फेयर यानी ऊपर आकाश, नीचे जल, और लिथोस्फीयर का मतलब धरती। तो इसके बीच में ये सारी चीजें पाई जाती हैं। पेड़ पौधे, पृथ्वी पर उगते हैं या लैंड लिथोस्फीयर पे उगते हैं, उनका एक बायोस्फीयर होता है, यानी उन्हें जैव मंडल भी कहा जाता है। इसी बायोस्फीयर में जो Wildlife और Natural Vegetation है वो इंटरडिपेंडेंट होते हैं, यानी एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। और यह जो निर्भरता है या यह जो लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम है, इसे हम इकोसिस्टम कहते हैं। Vegetation and wildlife are valuable resource. यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिसोर्स है। Plants provide us timber, give shelter to animal. हमें प्लांट टिम्बर देते हैं या इमारती लकड़ियाँ देते हैं, जानवरों को शेल्टर देते हैं, हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन देते हैं, प्रोवाइड सॉयल यानी हमें मिट्टी देते हैं, टू ग्रोइंग क्रॉप्स फसलों को उगाने के लिए शेल्टर देते हैं, स्टोरेज देते हैं अंडरग्राउंड वाटर का, फूड देते हैं, नट्स देते हैं, लेटेक्स देते हैं, टरपाइन, हाँ, टरपाइंस ऑयल देते हैं, मीन्स कह सकते हैं तारपीन ऑयल देते हैं, गम देते हैं, मेडिकल प्लांट जो हमें मेडिसिन देते हैं। कह रहा है कि ये जो Wildlife है वो हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो प्लांट्स हैं। इसके अलावा जो Wildlife हैं वो भी हमारे लाइफ को सपोर्ट देते हैं। Wildlife में कुछ जो एनिमल हैं वो हमें मिल्क देते हैं, कुछ एनिमल से हम मीट लेते हैं, कुछ एनिमल की हम हाइक्स और वूल लेते हैं, कुछ इंसेक्ट जो हैं जैसे बी यानी मधुमक्खी हमें हनी देती है, ठीक। पोल्यूशन जो पोल्यूशन फ्लावर्स हैं वो हमें हम, हम हमें पीस देते हैं, मेडिकल प्लांट हैं वो हमें मेडिसिन्स देते हैं। कुछ जो एनिमल हैं वो डिकम्पोजिशन का भी काम करते हैं, यानी जो हमारे नेचुरल इन्वायरमेंट में जो ख़राब चीज़ें हैं उन्हें डिकम्पोज कर देते हैं और हमारे इन्वायरमेंट को नीट और क्लीन रखते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? Natural Vegetation है तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन भी होगा। तो डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो टेम्परेचर, मॉइस्चर्स, क्लाइमेट पर निर्भर करता है कि किस क्लाइमेट में कौन सा फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, सब्स आदि उगेंगे। यह डिपेंड करता है हैवी रेनफॉल, सॉयल, क्लाइमेट और सोलर रेडिएशन पर। सोलर रेडिएशन पर यह बहुत ज़्यादा निर्भर करता है। जहाँ पर रेनफॉल कम होती है वहाँ ग्रासेस होती हैं, जहाँ रेनफॉल अधिक होती है वहाँ पे ग्रासलैंड, सब्स और ट्रीज पाए जाते हैं। और जहाँ ग्रास, आ, बहुत हैवी रेनफॉल होती है वहाँ एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। कई जो पीपल हैं, कई लोग हैं, कई सेंचुरियों से उन जंगलों में रहते हैं और उन्हें क्लियर करके वहाँ पर अपने लाइफ स्ट्रेटजी को जीते हैं या लाइफ स्ट्रेटजी ग्रो अप करते हैं। आप बात करते हैं conservation of प्लांट एंड एनिमल हमें प्लांट का करना है कि फॉरेस्ट are the wealth जंगल संपत्ति है और संपत्ति को बचाना बहुत आवश्यक है। यह संपत्ति कैसी है कि यह जो संपत्ति है वो हमारे इकोसिस्टम को मेंटेन करती है। अगर इसमें हम चेंजिंग करेंगे या इसे हम चेंज करेंगे तो हमारी क्लाइमेट चेंज होगी, हमारा Natural Vegetation बदल जाएगा। उसमें जो पाए जाने वाले स्पीसीज़ हैं, जो इम्पोर्टेंट स्पीसीज़ हैं, जो हमारे लिए एक सपोर्ट देते हैं, वो इससे प्रभावित होंगे, जिसके कारण हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा प्रभावित होगी। कारण क्या है? कारण है डिफॉरेस्टेशन, जंगलों की कटाई से भी इकोसिस्टम डिसबैलेंस होता है। दूसरा है सॉइल इरोजन, मिट्टी के अपरदन से भी। तीसरा है कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज, जैसे रोड बनाना, फैक्ट्रीज बनाना, इससे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। चौथा है forest fire, tsunami, landsliding, human and natural factor जो होते हैं वो हमारे फॉरेस्ट रिसोर्स को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं, जिसके कारण बहुत अधिक मात्रा में इकोसिस्टम डिसबैलेंस होता है और हमारा जो इकोसिस्टम है वो प्रभावित होता है। इसके कारण दूसरा जो सबसे बड़ी बात है पोचिंग एंड हंटिंग, जंगली जानवरों का शिकार करना, उन्हें मारना, इनलीगल ट्रेड करना उनका स्किन का, नेल का, टीथ का, हॉर्न का, फेदर्स का, ये बहुत ही हानिकारक है हमारे Wildlife के लिए, हमारे इकोसिस्टम के लिए। जैसे कुछ एनिमल हैं, टाइगर है, लायन है, एलिफेंट है, डियर है, ब्लैक बक है, क्रोकोडाइल है, राइनोसेरस है, स्नो लियोपार्ड है, ऑस्ट्रिच है, पीकॉक है, इन सबको conservation करने की आवश्यकता है क्योंकि ये हमारे इकोसिस्टम के बहुमूल्य एनिमल हैं। यहाँ पर बच्चों ये जो चैप्टर है आपका यहाँ पे समाप्त होता है कि conservation एनिमल क्यों आवश्यक है, क्या ज़रूरी है। यहाँ ये चैप्टर यहीं पे समाप्त होता है। अगले, अगला जो 6 7 8 का इम्पोर्टेंट चैप्टर होगा उसके बारे में डिस्कशन हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, अपने कमेंट हमें ज़रूर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बच्चों आपका दिन शुभ हो, तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में।